हेलो दोस्तों, द Milestone Vlogs पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो हमें राजवीर संधू ने भेजा है मैलानी से। दोस्तों ये मैलानी जंक्शन की बिल्डिंग और ये बाहर का पार्किंग और सर्कुलेटिंग एरिया बिल्कुल नया बनाया गया है ये रेलवे स्टेशन। और दोस्तों ये अंदर की तरफ टिकट घर और ये प्लेटफॉर्म नंबर एक जो कि अब ब्रॉडगेज कर दिया गया है। बिल्कुल साफ सुथरा मैलानी जंक्शन रेलवे स्टेशन आपके सामने। और दोस्तों आज की इस अपडेट को द Milestone Vlogs पे पहली बार मैलानी जंक्शन से कैप्चर किया जा रहा है। और दोस्तों ये फुट ओवरब्रिज के ऊपर बहुत ही अच्छी पेंटिंग बनाई गई है। और दोस्तों आज की अपडेट बहुत ही ख़ास है जिसका इंतज़ार काफ़ी समय से लखीमपुर की जनता को था। मैलानी जंक्शन रेलवे स्टेशन से बहराइच के बीच जो ट्रेन्स को रोक दिया गया था, उनकी चलने की राह अब आसान होती नज़र आ रही है, क्योंकि कोर्ट ने जवाब मांगा है रेलवे से कि आपने किसके आदेश पे ट्रेन्स को बंद किया है। और दोस्तों जो रिट दाखिल की थी उसकी सुनवाई एक बार हो चुकी है और उसके बाद जो है दोबारा से उसकी सुनवाई इसी सोमवार को यानी कि 24 तारीख को होगी दोबारा से, और उसके बाद में इन ट्रेन्स को जल्दी से जल्दी चालू किया जाएगा। और ये इस तरफ है प्लेटफॉर्म नंबर तीन, छोटी लाइन मीटर गेज रेलवे। और ये सामने एक जो रैक खड़ा है चौदह डिब्बों की सवारी गाड़ी लोको सहित, उस तरफ लोको आगे की तरफ है। इस वीडियो में लोको नहीं दिखाया गया है, माफ़ी चाहते हैं उसके लिए। और इसको इसलिए यहाँ पे रोका गया है ताकि अगर जब भी कोर्ट की तरफ से आदेश आता है या रेलवे जब भी इस ट्रैक को दोबारा चालू करेगा, इस रेल रूट को, तो तत्काल प्रभाव से इस रेल रूट को चालू किया जाएगा। और ये आपके सामने एक कटिंग पेपर की, इसको आप पॉज करके देख सकते हैं। और ये दूसरी दैनिक हिंदुस्तान की एक ये कटिंग है, इन दोनों को आप देख सकते हैं। और ये जो रैक है इसको यहाँ पे इसीलिए खड़ा किया गया है ताकि जब भी अग्रिम आदेश आए इस रेल रूट को चालू करने का तो तत्काल प्रभाव से इस रेल रूट को चालू किया जाए, जिससे कि लोगों को काफ़ी असुविधा हो रही थी और उस असुविधा को यहाँ पे दूर किया जाए। और ये आपके सामने प्लेटफॉर्म नंबर एक और दो ब्रॉडगेज और ये नंबर तीन मीटर गेज। और दोस्तों उम्मीद तो यही है कि इस रेल रूट को बहुत जल्दी आगे आने वाले समय में चालू किया जाएगा, जिससे कि जो आम जनता को असुविधा हो रही है उस असुविधा को दूर किया जा सके और पहले की तरह इस रेल सेक्शन पे भी ट्रेन्स को चलाया जाए।
ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਦਾ।
और कोर्ट की तरफ से तो उम्मीद बन गई है, अब देखना ये होगा कि अग्रिम आदेश कब तक आता है इस रेल रूट को चालू करने का। दोस्तों ये छोटी सी अपडेट आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिए और जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है उन सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को ज़रूर से दबा दीजिएगा, ताकि इस चैनल पे अपलोड होने वाले सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों उम्मीद तो यही है कि इस माह के लास्ट तक या फिर यूँ कहा जाए कि मार्च से पहले ही हो सकता है इस रेल रूट को दोबारा से चालू किया जाएगा। और दोस्तों अब अगली अपडेट जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा उसमें मैं इस रेल सेक्शन के बारे में पूरी जानकारी आपको दूंगा। और दोस्तों इसी के साथ आपसे विदा लेता हूं। Thank you for watching friends, God bless you all.